Hello friends, welcome to fusion kitchen. आज भी मैं आपके साथ बहुत ही काम की रेमेडी शेयर करूंगी। और दोस्तों, अगर आपको ये रेमेडी पसंद आती है और वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक ज़रूर करें। और आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप अपने बढ़ते हुए वजन से परेशान हैं तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मैजिकल हर्बल टी की रेमेडी, जिसको पीने से आप देखेंगे कि कुछ ही हफ्तों में आपका वजन कम होना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने एक फूल लिया है, इसको हिबिस्कस या गुड़ेल का फूल भी कहा जाता है। ये फ्लावर का पौधा दोस्तों आपको आसानी से कोई भी नर्सरी में मिल जाएगा। इन फूलों को आप सुखा के भी रख सकते हैं। उसके लिए आप सबसे पहले फूल को अच्छे से वॉश कर लें ताकि इसमें कोई भी मिट्टी ना रहे, और फिर इसकी सारी पेटल्स अलग कर लेनी है। ये देखिए दोस्तों, मैंने सारी पेटल्स अलग कर ली हैं। अब आपने एक मलमल का कपड़ा लेना है, उसमें ये पेटल्स को डाल देना है और एक पोटली सी बना लेनी है और इसको हमने छांव में रखना है। और 4 से 5 दिन बाद आप देखेंगे कि ये पेटल सारी पूरी तरह सूख जाएंगी। फिर आप इनको एयर टाइट कंटेनर में रख के स्टोर कर सकते हैं और सालों साल ये ख़राब नहीं होते दोस्तों। बस सुखाते टाइम आपने ध्यान देना है कि आपने इनको डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना और फैन के नीचे नहीं सुखाना, नहीं तो इनमें फंगस लग जाएगी। और 4 से 5 दिन बाद आप देखेंगे दोस्तों ये कुछ इस तरीके से हो जाएंगे, पूरी तरह सूख भी गए हैं। ऐसे आप स्टोर कर सकते हैं। ऑनलाइन भी आप देख सकते हैं ये सूखे हुए फूल बहुत ही महंगे मिलते हैं, लेकिन घर में आप एकदम आसानी से इनको ऐसे स्टोर कर सकते हैं सुखा के। अभी तो मैं ताज़े फूलों से चाय बनाना सिखा रही हूँ, आप सूखे फूलों से भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। 1 कप पानी लेंगे दोस्तों और इसमें एक बॉयल आने देते हैं। इस टाइम आप देख सकते हैं दोस्तों अच्छा बॉयल आ गया पानी में। अब इसमें पेटल्स डाल देंगे फूल की जो हमने धोई थी अच्छे से। 2 फूल की पंखुड़ियाँ मैं यूज़ कर रही हूँ अभी। ये फूल दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर रहता है तो इसमें ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है और ये ब्लड शुगर लेवल को भी कम करने में बहुत ही फ़ायदेमंद है। और ये आपकी स्किन और बालों के लिए भी बहुत ही अच्छा है दोस्तों। और ये बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है और हार्ट के लिए तो बहुत ही अच्छा है। और इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं और ये विटामिन सी से भरपूर होता है और इसका टेस्ट फ्रूटी होता है। आप जब ये चाय पियेंगे आपको पीने में ऐसे लगेगा जैसे आप क्रैनबेरी का जूस पी रहे हैं। और थोड़ी देर में दोस्तों आप देखेंगे पानी में ये पेटल्स अपना कलर छोड़ देंगी और इसको तब तक हम कुक कर लेते हैं जब तक ये कलर ना छोड़े। इस टाइम पे दोस्तों आप देख सकते हैं पानी में अच्छा कलर आ गया, फूलों ने अपना कलर छोड़ दिया है। बस फ्लेम ऑफ कर देंगे, इससे ज़्यादा हमने नहीं करना कुक। चलिए अब इसको कप में ट्रांसफ़र करते हैं। चलिए मैंने एक कप ले लिए, इसमें ये सारा डाल देते हैं। कलर आप देख रहे हैं ना अभी डार्क आ रहा है।
और जो ये फूल की पंखुड़ियाँ इनको निकाल लेते हैं। और इसमें अभी थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करेंगे और ये डालते ही आप देखेंगे इसका कलर चेंज होने लग जाएगा। ये आप देख रहे हैं ना, एकदम ब्राइट रेड हो रहा है। दोस्तों ये मैजिकल हर्बल टी बनकर तैयार हो गई है, जो आपने देखा हमने गुड़ेल के फूलों से बनाई है। इसको आपने पीना है खाने से आधा घंटा पहले। आप देखेंगे कुछ ही हफ्तों में अगर आप डेली पियेंगे तो आपको खुद ही फ़र्क लगेगा। और क्योंकि आप वेट लॉस के लिए इसको पी रहे हैं तो आपने इसमें कोई शुगर का यूज़ नहीं करना, चीनी आप नहीं डालेंगे, ऐसे ही आपने पीना है इसको। तो दोस्तों आपने देखा इस चाय के फ़ायदे तो कितने हैं, लेकिन एक चीज़ का आपने ध्यान देना है कि अगर आप प्रेग्नेंट वीमेन हैं या आप कंसीव करना चाहते हैं तो ये चाय आपने कंज्यूम नहीं करनी। चलिए फिर मैं आपको मिलूंगी नई वीडियो में नई रेमेडी के साथ। Bye bye.